ये है JaanoJunction. नमस्कार, आज है 3 जनवरी 2022। मैं हूं पूजा वर्मा और आप सुन रहे हैं JaanoJunction पे Hindi news podcast news rail. पहले मुख्य समाचार। भारत में 15 से 18 साल के बच्चों के टीकाकरण का आज हुआ आगाज। योगी के ऐलान के बाद अखिलेश यादव का भी बदला मन, खुद भी चुनाव लड़ने को तैयार। पंजाब विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए आम आदमी पार्टी ने जारी की उम्मीदवारों की 7वीं सूची। मुख्यमंत्री nitish kumar के जनता दरबार में कोरोना विस्फोट, जीतन राम मांझी की मांग स्थगित हो आयोजन। bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी और उनका परिवार हुआ कोरोना संक्रमित। चीन के एक अधिकारी का ट्वीट हुआ वायरल, कहा भारत के galwan में फहराया चीनी झंडा। अब समाचार विस्तार से। आज से देश में 15 से 18 साल के बच्चों को कोरोना टीका लगाया जा रहा है। इसको लेकर केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों ने भी कमर कस ली है। कोविन ऐप पर वैक्सीन के लिए सुबह तक 8 लाख से ज्यादा बच्चों और युवाओं का रजिस्ट्रेशन हो चुका था। यूपी में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की ओर से विधानसभा चुनाव लड़ने का संकेत दिए जाने के बाद समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने भी अपना मन बदल लिया है। अखिलेश यादव ने कहा है कि यदि पार्टी चाहेगी तो वो चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। माना जा रहा है कि योगी के ऐलान की वजह से अखिलेश यादव भी लड़ेंगे। आजमगढ़ से लोकसभा के सांसद अखिलेश यादव ने पिछले दिनों चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था। आम आदमी पार्टी ने सोमवार को पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए अपने 5 और उम्मीदवारों की सोमवार को घोषणा की। पार्टी की ओर से उम्मीदवारों की ये 7वीं सूची जारी की गई है, जिसके अनुसार मजीठा विधानसभा सीट से लाली मजीठिया को टिकट दिया गया है। मजीठिया कांग्रेस पार्टी छोड़ने के बाद 1 जनवरी को आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए थे। वर्तमान में मजीठा सीट से अकाली नेता विक्रम सिंह मजीठिया विधायक हैं। इसके अलावा अमृतसर सेंट्रल से अजय गुप्ता को टिकट दी गई है। तरन तारन से कश्मीर सिंह सोहल, जालंधर कैंट से सुरिंदर सिंह सोढ़ी और मलोट से बलजीत कौर को उम्मीदवार बनाया है। इस सूची के ऐलान के साथ ही पंजाब की 117 विधानसभा सीट में से आपने अभी तक 101 पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। मुख्यमंत्री nitish kumar के जनता दरबार में मौर्या होटल से खाना बनाने आए स्टाफ के साथ ही कई फरियादी भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। सभी कोरोना संक्रमित लोगों को क्वारंटीन कर दिया गया है। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने जनता दरबार को फिलहाल स्थगित करने की मांग की है।
जानकारी के अनुसार खाना बनाने आए होटल मौर्या के 5 स्टाफ कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं अपनी समस्याओं के निदान की आस में जनता दरबार में पहुंचे 6 फरियादी भी कोविड-19 संक्रमित पाए गए हैं। इसकी जानकारी मिलते ही सभी संक्रमितों को तत्काल प्रभाव से क्वारंटीन कर दिया गया है। बता दें कि bihar में कोरोना संक्रमण के मामले अचानक से काफी बढ़ने लगे हैं। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे के बीच कोरोना संक्रमण में वृद्धि से शासन प्रशासन की चिंताएं बढ़ गई हैं। bihar के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी, उनकी पत्नी शांति देवी, बेटी पुष्पा मांझी, बहू दीपा मांझी और पीए गणेश पंडित सहित 18 लोग कोविड पॉजिटिव हो गए हैं। चीन के अधिकारी ने एक वीडियो ट्वीट कर बताया कि चीन ने नए साल पर अपना झंडा भारत के गलवान घाटी में लहराया है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें चीनी सैनिकों को गलवान घाटी में उनका झंडा फहराते देखा जा सकता है। गलवान घाटी यानी वो इलाका जहां जून 2020 में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई थी और दोनों देशों के बीच सीमा पर तनाव चरम स्थिति पर पहुंच गया था। बता दें कि चीन का ये दावा सरासर झूठ है। भारतीय सेना से जुड़े सूत्रों का कहना है कि चीन ने जिस इलाके में झंडा फहराया है वो दोनों देशों के बीच डीमिलिटराइज्ड जोन का उल्लंघन नहीं करता। ndtv ने एक रिपोर्ट में सेना के सूत्रों के हवाले से दावा किया है कि ये झंडा चीन ने अपने हिस्से के गैर विवादित क्षेत्र में फहराया है, न कि गलवान में नदी के उस मोड़ के पास जहां जून 2020 में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हिंसक संघर्ष हुआ था। वीडियो के वायरल होते ही मोदी सरकार पर विपक्ष एक बार फिर से हमलावर हो गया। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्वीट किया, गलवान पर हमारा तिरंगा ही अच्छा लगता है, चीन को जवाब देना होगा, मोदी जी चुप्पी तोड़ो। हालांकि जो नया वीडियो सामने आया है वो उस इलाके का नहीं है जहां से दोनों देशों के सैनिक पीछे हटने को तैयार हुए थे। बता दें कि गलवान की हिंसक झड़प में 20 भारतीय जवान शहीद हुए थे, तो वहीं चीन ने काफी बाद में ये स्वीकार किया था कि उसके 4 सैनिकों ने इस संघर्ष में जान गंवाई थी। आज के लिए इतना ही। सुनते रहिए Jaano Junction पर news रेल।